हेलो एवरीवन, सभी को मेरा नमस्कार। आज हम लोग जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं वो एक बहुत इंटरेस्टिंग और नया कह सकते हैं आप टॉपिक है, culture and pedagogy. ओके, तो ये तो मेरा इंट्रोडक्शन है, आप लोग जानते हैं मुझे। शुरू करते हैं culture से। Culture बहुत साधारण टॉपिक, साधारण हमको कंसेप्ट लगता है। हम लोग इसको बहुत बोलचाल की भाषा में इस्तेमाल करते हैं और जनरली हम लोग इसको बहुत छोटे अर्थों में समझते हैं। पूरी तरीके से हम लोग culture को समझते नहीं हैं। अगर हम डिफाइन करना चाहें culture को तो क्या है? Culture is a word for the way of life of groups of people. मतलब ये शब्द किसके लिए दिया गया है? वे ऑफ लाइफ, जीवन जीने का तरीका। किसके जीवन जीने का तरीका? ग्रुप्स ऑफ पीपल। जो लोगों का समूह है वो किस तरह से जीवन जीते हैं, मीनिंग किस तरह से अर्थ देते हैं, the way they do things, और वो तरीके जिनसे वो चीज़ों को करते हैं। तो वो तरीका है, सब कुछ आ जाएगा तरीके में ना। Culture is passed on to the next generation by learning, यानी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक culture जो है वो सीख कर पास ऑन किया जा सकता है। यानी कि हम सभी ने अपने अपने culture को सीखा है। Culture is seen in people's writing, religion, music, clothes, cooking and in what they do. और culture क्या है, कैसे परिलक्षित होता है, किसमें दिखाई दे सकता है? लोगों के लेखन में, उनके धर्म में, उनके संगीत क्या वो गाते हैं, क्या सुनते हैं, कैसे कपड़े पहनते हैं, क्या बनाते खाते हैं और क्या करते हैं। सब कुछ है, इन टोटलिटी है। जो कुछ हम करते हैं, जो कुछ हम सोचते हैं, सब कुछ culture या संस्कृति का हिस्सा है ना। और ये डेफिनेशन जो है वो विकिपीडिया से ली गई है। फिर culture चूंकि इतनी सारी चीज़ों को अपने आप में समाहित किए हुए हैं कि हम इसको एंथ्रोपोलॉजी के एंगल से देख सकते हैं, हम इसको सोशियोलॉजी के एंगल से देख सकते हैं, हम इसको साइकोलॉजी के एंगल से देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम फिलहाल इसको एंथ्रोपोलॉजी, साइकोलॉजी एंड सोशियोलॉजी इन तीन एंगल से देखेंगे। अगर हम एंथ्रोपोलॉजी के एंगल से देखना चाहें, उस दृष्टिकोण से देखना चाहें, मानव विज्ञान के दृष्टिकोण से देखना चाहें, तो संस्कृति क्या है? Culture is the patterns, तरीके हैं। किसके तरीके हैं? लर्न्ड एंड शेयर्ड बिहेवियर, वो व्यवहार जो हमने सीखा है, वो व्यवहार जो हम दूसरों के संग शेयर करते हैं, and beliefs of a particular social, ethnic और एज ग्रुप, और कैसे विश्वास के तरीके जो कि पर्टिकुलर, जो कि विशिष्ट सामाजिक और एक एज ग्रुप का जो पर्टिकुलर वे ऑफ थिंकिंग है, पर्टिकुलर बिलीफ है, वो सब कुछ culture का हिस्सा है। It can also be described, ये और किस तरीके से डिस्क्राइब किया जा सकता है, as the complex whole of collective human beliefs. Oh my God, इतने इतना बड़ा टर्म है, कलेक्टिव ह्यूमन बिलीफ्स, यानी कि जित मनुष्यों का जो कलेक्टिव बिलीफ है उसका कॉम्प्लेक्स होल, यानी कि इतने सारे मनुष्यों के जब विश्वासों के आप कलेक्शन की बात करेंगे तो वो इजी तो रह ही नहीं सकता है, उसमें कॉम्प्लेक्सिटी तो आ ही जानी है। ये कॉम्प्लेक्स होल है, और किसका कॉम्प्लेक्स होल है?
संपूर्ण मनुष्य का जो बिलीफ है उसका कलेक्ट उसका कलेक्शन, उसका सम्मिलन, उसको हमने जोड़ दिया है। कैसे जोड़ा है? With a structured stage of civilization. सभ्यता का जो स्ट्रक्चर्ड स्टेज है उसमें it can be specific to a nation और टाइम पीरियड, यानी कि किसी राष्ट्र या किसी समय अंतराल के लिए ये एक विशिष्ट है, यानी कि हर राष्ट्र का विशिष्ट होगा, समय अंतराल के लिए भी विशिष्ट होगा। जैसे कि पिछले दस साल में, पिछले पचास साल में culture चेंज होते आया है। हम कैसे पहनते थे पिछले पचास साल पहले, हम क्या कपड़े पहनते थे, आज हम क्या पहनते हैं। ये पचास साल तो बहुत बड़ी, बहुत बड़ा समय अंतराल है, दस साल में बहुत अंतर आया। और सबसे बढ़िया आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, पिछले दो साल में हमारी जिंदगी कितनी बदल गई ना। हम मास्क नहीं पहनते थे पर हम मास्क पहनते हैं। हम क्या सोचते थे, बिलीफ देखिए पूरी तरीके से बदल गया, हमारे विश्वास बदल गए, हमारा मूल्य बदल गया, हमारा जीने का तरीका बदल गया, खाने का तरीका बदल गया, सब कुछ बदल गया। तो एक विशिष्ट समय पीरियड के लिए, एक विशिष्ट राष्ट्र के लिए ये विशिष्ट होता है। क्यों? क्योंकि ये कलेक्टिव ह्यूमन बिलीफ है, कॉम्प्लेक्स होल है। तो अगर हम मानव विज्ञान के दृष्टिकोण से देखेंगे तो हम इस तरीके से culture को डिफाइन कर सकते हैं। फिर अगर हम साइकोलॉजी के एंगल से देखना चाहें, मनोविज्ञान के दृष्टिकोण से देखना चाहें, तो क्या culture है? Culture is a pattern of meaning for understanding how the world work, यानी कि संसार में किस तरह से कार्यकलाप चल रहे हैं, उनके pattern of meaning for understanding, माने यानी कि वो जो समझ है उसका हमने एक तरीका इख्तियार कर लिया है कि किस प्रकार से उसको अर्थ देंगे। तो जब समझ की बात आएगी तो मनोविज्ञान की बात आ जाएगी ना, क्योंकि सारा कॉग्निशन की हम बात करते हैं ना, संज्ञान की बात हम मनोविज्ञान में करते हैं। तो इस तरीके से हम culture को डिफाइन करेंगे। अगर हम सोशियोलॉजी के एंगल से डिफाइन करना चाहें, क्यों? क्योंकि culture सोशियोलॉजी का ही एक सबसे ज्यादा सोशियोलॉजी से कनेक्टेड है। क्यों? क्योंकि ये सारा कुछ सोसाइटी में ही तो हो रहा है ना, हमारा पहनना ओढ़ना खाना पीना उठना बैठना, ये सब समाज का ही हिस्सा है। तो culture is defined as the symbols, यानी कि जो प्रतीक चिन्ह है, जो हमारी भाषा है, लैंग्वेज, बिलीफ्स, हमारे विश्वास हैं, वैल्यूज, हमारे मूल्य हैं, and artifacts that are parts of any society, यानी कि एक समाज में ये सब कुछ जो है वो सब कुछ क्या कहला रहा है? Culture कहला रहा है। तो हमने culture को देखा तो हमने क्या समझा culture को, कि हम जो कुछ पहनते हैं, हम जो कुछ सोचते हैं, हम जिस तरह से उठते बैठते हैं, यानी जो कुछ भी हम सोच सकते हैं, जितने भी इसके कंपोनेंट्स, वो सारा कुछ culture का हिस्सा है। तो culture बहुत कॉम्प्लेक्स टॉपिक है, बहुत, इसीलिए इसको एंथ्रोपोलॉजी, सोशियोलॉजी, साइकोलॉजी और भी बहुत सारे साइंसेस के द्वारा, बहुत सारे डिसिप्लिन्स के द्वारा डिफाइन किया जा सकता है और उनका ये पार्ट है। We can conclude, अगर हमको एक लाइन में डिफाइन करना हो, क्योंकि ये तो बहुत कॉम्प्लेक्स डेफिनेशन हो जाएगी, Culture क्या है? Culture क्या है? It is what people make think and do यानी कि लोग क्या बनाते हैं, क्या सोचते हैं, क्या करते हैं, सब कुछ हमारा क्या हो जाएगा? Culture हो जाएगा। ठीक? इतना तो हमने जान लिया, लेकिन कई और भी तरीके हैं culture को डिफाइन करने के, कई मॉडल्स दिए गए। उसमें से एक मॉडल है, छोटा सा मॉडल थ्री पी मॉडल। आजकल ये चलन चल गया है ना, three C, three H, three C में हो जाएगा connectivity, creativity, curiosity, connection, collaboration, cooperation, competition, conflict, whatever else, है ना। उसी तरह से थ्री एच में हेड, हेड, हर्ट, इसी तरह से थ्री पी, थ्री पी तो आपको याद करने में आसानी होगी। कौन कौन से पी हैं? Perspectives, practices and product. Perspective मतलब क्या परिदृश्य है, क्या परिप्रेक्ष्य है, हम किस पर्सपेक्टिव से उस चीज को देख रहे हैं। प्रैक्टिसेस यानी कि हम क्या कुछ करते हैं, और प्रोडक्ट्स मतलब हम क्या निकल कर आता है, क्या उत्पाद है। तो इन इन पर्सपेक्टिव, प्रैक्टिसेस और प्रोडक्ट्स के हिसाब से भी आप culture को देख सकते हैं। क्या है पर्सपेक्टिव में आएगा, what members of a culture think, है ना, किसी संस्कृति के जो समूह के सदस्य हैं वो किस प्रकार से सोचते हैं, क्या महसूस करते हैं, क्या उनके लिए वैल्यू है। वैल्यू का मतलब क्या होता है? गुड और बैड, हम किसको अच्छा समझते हैं, किसको बुरा समझते हैं। What is appropriate और इनएप्रोप्रिएट बिहेवियर फॉर देम, यानी कि उचित और अनुचित व्यवहार क्या है। उचित अनुचित व्यवहार में क्या आ जाएगा कि किस प्रकार से हम अपने बड़ों से डील करते हैं, हम अपने टीचर से कैसे बात करते हैं, हम स्पाउस से कैसे बात करते हैं, माता पिता से कैसे बात करते हैं, सबका उचित और अनुचित व्यवहार तय है ना। फिर प्रैक्टिसेस यानी कि हम क्या क्या करते हैं, अभ्यास में हमारे क्या है, सॉरी, तो प्रैक्टिसेस में क्या आ जाएगा, how they communicate, यानी कि हम संचार कैसे कर रहे हैं, हमारा कम्युनिकेशन कैसे हो रहा है, हम आदान प्रदान कैसे कर रहे हैं भाषा का, विचारों का। What language, किस प्रकार की भाषा इस्तेमाल की जा रही है, एंड their ceremony. देखिए, आप किसी भी संस्कृति को समझने के लिए सबसे आसान बात है कि आप उसकी सेरेमनी देख लीजिए, वेडिंग सेरेमनी, बर्थ सेरेमनी, है ना, किस प्रकार से हम मनाते हैं, कौन कौन से उसमें रीति रिवाज हैं, कौन कौन से कर्मकांड हैं, कौन कौन से उसमें परंपराएं चली आ रही हैं, है ना, ये सब कुछ हमारा प्रैक्टिसेस के अंतर्गत आ जाएगा। And sorry it's too late, about products में क्या है, um, उत्पाद निकल करके आ रहा है ना, what they come up with, ठीक। अच्छा, तो इसके बाद टाइप्स ऑफ culture, हम culture एंड Pedagogy पे बात करेंगे, लेकिन उसके पहले वो लोग जो culture को नहीं जानते उनके बताने के लिए culture का हमको बेसिक बैकग्राउंड तैयार करना पड़ेगा, पहली बात। दूसरी बात, इसमें बहुत सारे लोग हैं जो Education के नहीं हैं, जो जिन्होंने जो साइकोलॉजी के नहीं हैं, जो सोशियोलॉजी के नहीं हैं, तो उनके लिए ये सारे टर्म्स नए हैं। जो जानते हैं उनके लिए तो बहुत आसान है। तो culture में अगर हम बहुत तरीके से डिफाइन कर, बहुत तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं, पर जो मोस्ट कॉमन है, जो मोस्ट ईजी है, जिसको आप हमेशा याद कर सकते हैं, याद रखने के लिए भी आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बस आपके दिमाग में एक बार और चीज निकल कर आ जाएगी। क्या कि मटेरियल culture और नॉन मटेरियल culture. अब ये भी आसान है। मटेरियल में क्या, वो सब कुछ जो पदार्थ है, और नॉन मटेरियल में क्या, जो पदार्थ नहीं है। तो पदार्थ क्या होगा, जिसको हम टच कर पाएंगे, जिसको हम यूज करते होंगे, यानी कि includes all the society's physical objects, वो सब कुछ जो भौतिक रूप में प्रेजेंट है। तो क्या क्या प्रेजेंट है, such as tools, technology, clothing, utensils and means of transportation, यानी कि हम कौन से, हमारे पास औजार हैं, कपड़े क्या पहनते हैं, हम बर्तन कौन से, सॉरी अब नहीं आएंगे, बर्तन कौन से इस्तेमाल करते हैं, हमारे यातायात के साधन क्या हैं। दरअसल मैं बहुत दो घंटे से परेशान थी, ये अपलोड नहीं, अपलोड क्या रिकॉर्ड नहीं हो रहा था, मेरे सिस्टम का माइक गड़बड़ हो गया था, तो बारह बजे से मैंने दो बजा दिया, बल्कि कितना बज रहा है, ढाई बज रहा है। हम्म, लेकिन ये करना भी ज़रूरी था आज ही, इसलिए इसको इतना, इसलिए बार बार यॉर्निंग आ रहा है ना, सॉरी फॉर that. और non material culture, non material का मतलब कि वो सब कुछ जो पदार्थ नहीं है, यानी कि जिसको हम टच नहीं कर सकते, जिसको हम देख नहीं सकते, वो सब क्या है, हमारे मूल्य, हमारा विश्वास तंत्र, हमारे प्रतीक चिन्ह, हम जो भाषा इस्तेमाल करते हैं, जो मिलकर हमारी सोसाइटी बना रही है। तो मटेरियल और नॉन मटेरियल culture आसान है। Culture को अगर पढ़ने लगेंगे तो बहुत कुछ है culture में, cultural shock, cultural lag, cultural imperialism, बहुत कुछ, लेकिन हम यहाँ culture को नहीं पढ़ना चाहते। हमारा मेन एम्फेसिस, मेन फोकस है वो Pedagogy पे है। लेकिन Pedagogy चूंकि culture के रेफरेंस में पढ़ रहे हैं आज हम यहाँ पर, इसलिए हम इसको culture को पढ़ रहे हैं। ठीक, अच्छा, फिर ये हो गया। अब हो गया cultural iceberg. अच्छा, ये एक नई चीज है, नई बात, आपको पता हो तो अच्छा है। देखिए, हम लोग आइसबर्ग के कंसेप्ट को कब पढ़ते हैं, हमने पढ़ रखा है कहीं ना कहीं, तो हम फ्रायड को पढ़ते हैं। जब हम फ्रायड को पढ़ते हैं तो वो बताता है हमको कि इड, ईगो और सुपर ईगो, ये हमारे माइंड के उसने क्लासिफिकेशंस बताए ना, इड, ईगो, सुपर ईगो। उसी तरह से हाँ, इसमें cultural iceberg भी दिया गया। किसने डेवलप किया है? Developed by Edward T Hall in 1976। तो इन his iceberg model ये क्या कहता है, he compares culture to iceberg. तो इन्होंने culture को एक आइसबर्ग से कंपेयर किया है, मतलब बर्फ का टुकड़ा जो कि थोड़ा सा बाहर है और बहुत सारा अंदर है, as an analogy for the cultural code, यानी कि एक आइसबर्ग के से कल्चरल कोड की उसने एनालॉजी की है ना, मतलब उसके सिमिलर बताया है। कैसे सिमिलर बताया कि ये जो पोर्शन थोड़ा सा जो बाहर हमको दिखाई दे रहा है, ये क्या है, सरफेस culture है, यानी कि हमको सतह पर दिखाई देता है। तो उससे नीचे यहाँ से लेकर यहाँ, ये यहाँ तक का जो पोर्शन है ये क्या है, शैलो culture. और सबसे लास्ट में ये जो नीचे वाला पोर्शन है वो क्या है, डीप culture.
तो इस तरह से उसने कल्चरल कोड की एनालॉजी आइसबर्ग से की है, इसीलिए इसको cultural iceberg भी कहते हैं। तो जो सरफेस culture है, यानी कि जो सरफेस पे हमको दिखाई देता है वो क्या है? बिहेवियर्स एंड प्रैक्टिसेस, यानी कि हम क्या व्यवहार करते हैं, किस प्रकार के हमारी प्रैक्टिसेस हैं, ये तो दिखाई दे रहा है ना। लेकिन इसके नीचे भी है, ये सिर्फ बिहेवियर ऐसे ही नहीं है। बिहेवियर किस पर बेस्ड है? एटीट्यूड्स पे, जेस्चर्स पे। और एटीट्यूड और जेस्चर भी वैक्यूम में नहीं है, ये किस पर बेस्ड है? कोर वैल्यूज पे। डीप डीप रूटेड culture वो हमारा कोर वैल्यूज हैं, वो नहीं बदलने वाली हैं, उसी पर हमारा एटीट्यूड निर्भर करता है और उसी हिसाब से हम बिहेव करते हैं। यानी कि ये सिर्फ इसको बताने के लिए, ये समझाने के लिए है कि सिर्फ बिहेवियर देखकर आप कुछ नहीं बता सकते, आपको बता देखना पड़ेगा कि किन वैल्यूज से निकल कर वो बिहेवियर आया, ठीक है। तो ये एक आपको चीज जब बतानी थी। अच्छा, बस फिर हम आ गए वहां पे जहां से हमको जो मेन बात करनी है, culturally responsive pedagogy. ठीक। अच्छा, यहाँ पर एक बात आपको मैं बता दूं कि आप लोग इतना अवेयर नहीं रहते हैं, मतलब मैं स्पेशली अपने कॉलेज के स्टूडेंट्स की बात कर रही हूँ क्योंकि ये वीडियो तो बहुत कोई भी देखेगा, कि आप लोग बहुत कम अवेयर हैं कंपैरिजन में बहुत और दूसरे बच्चों के जो बहुत अवेयर हैं और एकदम वो एकदम अपडेटेड रहते हैं और वो टेक्नोलॉजी एकदम टेक्नो सेवी हैं। और आजकल ख़ास तौर से आप ये कह सकते हैं कि ये जो कोविड का दौर आया, इसने हमें पढ़ने पढ़ाने की असीमित अपरिमित हमें अवसर प्रदान कर दिए हैं, जो कि हमें एकदम असंभव था कि हमें मिल सकते थे। क्यों? क्योंकि दुनिया दुनिया तो ऑनलाइन पर चली गई थी, पर हम लोगों ने ऑनलाइन मोड को नहीं अपनाया था। और ऑनलाइन होने से देखिए आप जैसे लड़कियों के लिए मेनली होता है कि हम लोग दूसरी जगहों पे जो जैसे बहुत अच्छा प्रोग्राम कहीं हो रहा हो, यूपी के बाहर हो रहा हो तो हम नहीं जा सकते, फिर हमें बहुत सारे उसके प्रॉस एंड कॉन सोचने पड़ते हैं। लेकिन आज क्या है, दुनिया का प्रोग्राम आप अटेंड कर सकते हैं, है ना, आउटसाइड इंडिया, अब्रॉड। इसलिए बहुत सारे कोर्सेज और बहुत सारे हमारे इंडिया में तो चल ही रहे हैं, बाहर भी चल रहे हैं। तो ये सॉरी मैं अभी इस पे बात कर रही थी, ये एक कोर्स में ही मैं पढ़ रही हूँ जो मैं आपसे डिस्कस कर रही हूँ आज, क्योंकि मैं भी ये टर्म नहीं जानती थी, culturally responsive pedagogy. मैंने अभी रिसेंटली सीखा है अपने मूक कोर्स में, इसीलिए मैंने आपके साथ इसको डिस्कस किया कि मैं जान गई हूँ तो आप मेरे स्टूडेंट्स को भी पता हो जाना चाहिए ये बात, है ना। तो कितना कुछ लोग पढ़ रहे हैं, कितना पढ़ा रहे हैं, कितनी नई चीज़ें जान रहे हैं और हम लोग कुछ जानते नहीं, है ना। तो एंगेज रहिए अपने घर में एट होम आप अपना वीडियो ऑडियो ऑफ करके सब कुछ सुन सकते हैं, अपने काम करते हुए भी अटेंड कर सकते हैं लेक्चर्स। तो बहुत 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 मतलब आसान है और बहुत कुछ है जो हमको नहीं पता और हमको पता होना चाहिए, है ना।
तो ये क्या है culturally responsive pedagogy CRP क्योंकि चूँकि बड़ा टर्म है तो सीआरपी के नाम से भी जाना जाएगा। तो culturally responsive pedagogy अच्छा Pedagogy क्या है? है ना? अभी तो culture की बात हुई Pedagogy Pedagogy का मतलब art and science of teaching that's it यानी कि शिक्षण जो है उसको विज्ञान भी मानते हैं, शिक्षण को कला भी मानते हैं, शिक्षण शास्त्र है Pedagogy तो culturally responsive pedagogy का मतलब कि हम culture के रिस्पॉन्स में कैसे Pedagogy दे रहे हैं, किस तरह से पढ़ा रहे हैं आपको। कि culture को हमको लेना है, साथ में लेकर चलना है, छोड़ नहीं देना है। क्यों? क्योंकि मल्टी कल्चरल ग्रुप्स हैं, मल्टी कल्चरल क्लासरूम्स हैं आजकल, मल्टीलिंगुअल क्लासरूम्स हैं, बहुत सारे culture के बच्चे आपकी क्लास में हो सकते हैं, बहुत सारी भाषाओं को जानने वाले हो सकते हैं। तो हमको उनके culture को ध्यान में रखकर शिक्षण संपादित करना है, यही इसका क्रक्स है। तो बहुत सारी इसमें अच्छी अच्छी बातें, नई बातें आपको पता चलेंगी। क्या, जैसे कि culturally responsive pedagogy is defined as, किस प्रकार से आप इसको परिभाषित कर सकते हैं? टीचिंग, शिक्षण है, that integrates, जो इंटीग्रेट करता है, मतलब इंटीग्रेट करता है, जोड़ता है अपने साथ। किसको जोड़ता है? अ स्टूडेंट्स बैकग्राउंड नॉलेज, यानी कि विद्यार्थी जो नॉलेज बैकग्राउंड में है उसकी, जो उसके प्रायर एक्सपीरियंसेस हैं, जो उसका prior home and community experience है, मतलब घर में जो उसने अनुभव लिए, जो उसने अपने समुदाय में लिए, उनको हमको छोड़ना नहीं है, उनको इंटीग्रेट कर देना है। किसके साथ? इनटू the curriculum, पाठ्यक्रम के साथ, and teaching and learning experiences that take place in the classroom. और हमको क्लासरूम में जो उसको टीचिंग लर्निंग एक्सपीरियंस प्रोवाइड करना है, उसमें भी उसके प्रायर कम्युनिटी एक्सपीरियंसेस और बैकग्राउंड नॉलेज को इंटीग्रेट करना है। तो अगर हम इस तरह से कर पाते हैं, इस तरह से देते हुए शिक्षा देते हैं, तो ये culturally responsive pedagogy कहलाएगा। और ये मैं नहीं कह रही हूँ, कौन कह रहा है? ऑन्टेरियो मिनिस्ट्री ऑफ Education ने 2013 में इसको इस तरह से डिफाइन किया। ठीक है, फिर अच्छा, भारतवर्ष में भी है, लेकिन आ, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल अमेरिका का एग्जांपल लेते हैं, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी या कहीं कोई बढ़िया जगह का नाम आप सोच लीजिए, एकदम वर्ल्ड्स टॉप क्लास यूनिवर्सिटी, वहाँ तो बहुत लोग जाना चाहते हैं ना, सिर्फ उस देश के लोग तो जाते नहीं हैं, सब देशों से बढ़िया बच्चे, बढ़िया पैसे वाले लोग वहाँ जाकर पढ़ना पढ़ाना चाहते हैं। तो उस क्लासरूम की आप कल्पना की, कल्पना कीजिए, उसमें कितने सारे culture के बच्चे होंगे, कितनी सारी भाषाओं का उनको ज्ञान होगा। तो culturally responsive pedagogy वहाँ पर कितनी कामगर हो, साबित हो सकती है ना, कि हमको हर स्टूडेंट के बैकग्राउंड नॉलेज को अगर हम ले लें, उसके प्रायर एक्सपीरियंसेस को ले लें, तो कितना ज़्यादा वो क्लास में अपने आप को महसूस करेगा और उसका इंटेलेक्ट और इंटेलेक्चुअल ग्रोथ और एकेडमिक अचीवमेंट सब कुछ इससे फ्लरिश होगा, ठीक? तो ये क्या चीज़ है? It is an approach ये एक उपागम है that empowers जो हमारे स्टूडेंट्स को शक्ति प्रदान करती है। कैसी शक्ति? इंटेलेक्चुअली बौद्धिक रूप से सोशली सामाजिक रूप से इमोशनली सांवेगिक रूप से एंड पॉलिटिकली राजनैतिक रूप से बाय यूजिंग कल्चरल रेफरेंस यानी कि हमको उनके कल्चरल रेफरेंस को यूज़ करना है impact knowledge skills and attitudes जिससे हम उसकी नॉलेज यानी ज्ञान स्किल्स माने कौशल और एटीट्यूड्स को हम इम्पैक्ट कर सकते हैं मतलब मतलब प्रभावित कर सकें। जितने लोग Education को जानते हैं और अब तो खैर ब्लूम्स टेक्सोनॉमी को सभी लोग जानने लगे हैं, वो जानते हैं कि हम तीन आयामों आयामों पर बात करते हैं, तीन डायमेंशन में। कौन कौन से? कॉग्निटिव जिसमें कि नॉलेज आ जाएगा इफेक्टिव जिसमें भावात्मक, जिसमें एटीट्यूड्स आएँगे एंड साइकोमोटर जिसमें कि स्किल्स आ जाएँगी। ठीक है, ये भी ग्लोरिया लैटसन बिलिंग्स ने 1994 में बताया है। फिर it uses it मतलब कौन? यही CRP it uses the cultural knowledge ये सांस्कृतिक ज्ञान को इस्तेमाल करता है prior experiences and performance styles of diverse students जो विभिन्न प्रकार के विद्यार्थी आपके क्लास में हैं, उनके हमको prior experiences performance styles cultural knowledge सबको यूज़ करना है। क्यों? मेक लर्निंग मोर अप्रोप्रिएट जिससे कि जो अधिगम हो रहा है, जो क्लास में लर्निंग हो रही है, वो अप्रोप्रिएट हो एंड इफेक्टिव फॉर देम और उनके लिए प्रभावपूर्ण हो, प्रभावशाली हो, उसका रिटेंशन हो, वो जो पढ़ें, वो सीखें, वो समझ सकें, ज़्यादा दिन तक उनको याद रहे। और ये भी गे ने 2000 में बोला है। ठीक है? अच्छा अब बहुत सारी बातें हम सीआरपी के बारे में जान सकते हैं। क्या क्या कोर कंपोनेंट्स कौन से मुख्य इसके घटक हैं? Learning within the context of culture यानी कि एक मेन चीज आप समझ लीजिए कि हमको कल्चर को छोड़ना नहीं है, सारी बातें हम संस्कृति के संदर्भ में ही करेंगे, तो सीखना भी संस्कृति के संदर्भ में है। स्टूडेंट सेंटर्ड इंस्ट्रक्शन, ये तो सभी जान गए हैं कि जब से साइकोलॉजी, एजुकेशनल साइकोलॉजी का उद्भव हुआ तब से हमारा टीचर सेंटर्ड से स्टूडेंट सेंटर्ड की तरफ हम मूव कर चुके हैं, यानी कि हमको शिक्षक केंद्रित शिक्षा नहीं देनी है, विद्यार्थी केंद्रित, विद्यार्थी केंद्रित हमारा अनुदेशन होना चाहिए, और वो भी कल्चरली मीडिएटेड, यानी उसमें कहीं ना कहीं हमको कल्चर का इनपुट देना होगा। नहीं देंगे तो भी काम चल जाएगा, हम लोग तो नहीं देते हैं ना जनरली, कहाँ देते हैं, लेकिन अगर हम दें तो हम उसके इंटेलेक्ट को, एकेडमिक अचीवमेंट को, उसके परफॉर्मेंस को सुधार सकते हैं। फिर हम ये भी बोल सकते हैं कि हम तो भैया इंडिया में बड़ा मुश्किल है क्योंकि स्टूडेंट्स टीचर रेशियो इतना स्क्यूड है, हम बहुत मुश्किल से तो करिकुलम हमारा का सिलेबस कंप्लीट होता है, तो हम, हम कल्चरली मीडिएटेड इंस्ट्रक्शन तो नहीं दे पाएँगे, है ना। लेकिन सॉरी, इसका भी जवाब है, इसका भी सोल्यूशन है, इसका भी हम हल निकाल सकते हैं कि एटलीस्ट हम इस क्रक्स को जानें और कोशिश करें, कम से कम अगर सबको लेकर नहीं चल सकते तो किसी को छोड़े नहीं, है ना। और रीशेपिंग दी करिकुलम, हमको पाठ्यक्रम को पुनर्निर्माण करना होगा उसका, और टीचर इस सीआरपी की प्रोसेस में फैसिलिटेटर के रोल में होगा, यानी कि वो फैसिलिटेट करेगा वो लर्निंग जो क्लासरूम में हो रही है। ओके, फिर प्रिंसिपल्स ऑफ़ सीआरपी कुछ इसके सिद्धांत भी हैं कि हॉवर्ड ने 2016 में दिया। मतलब देखिए कंसेप्ट कितना नया है। अभी 2021 में हम बात कर रहे हैं इसकी, है ना? पहले हम लोग, कोई चीज़ होता था मतलब उसका बारे में बात की जाती थी डिस्कवर होता था तो उसको टेक्स्ट बुक्स तक आने में और हमको पढ़ने पढ़ाने में दस पंद्रह साल लग जाते थे, है ना? क्योंकि वो पहले हायर स्टेज पे आता था, फिर लोअर लोअर करते करते तब हम लोग जानते पढ़ते थे और फिर बाद में जब हम उस कंसेप्ट की ओरिजिन देखते थे तो हम कहते थे, इस वक्त हम ये चीज़ पढ़ रहे थे, तब हमने ये नहीं पढ़ी थी। क्योंकि ये टाइम इतना लगता था, वो देखिए खत्म है टाइम। जहाँ भी जो भी चीज़ डिस्कवर हो रही है, इतना टेक्नोलॉजी है, इतना इंफॉर्मेशन बम्बार्डमेंट है, रिवोल्यूशन है, आप जानिए इसको। सेवन प्रिंसिपल्स हैं, सात इसके सिद्धांतों की बात की जा रही है। क्या? Affirming students in their cultural connections, यानी कि हमको किसी भी स्थिति में छात्र को उसके कल्चरल कनेक्शन से दूर नहीं करना है, बल्कि कल्चरल कनेक्शन के साथ <clears throat> हमको विद्यार्थी को ये एहसास दिलाना है कि अफर्मेटिव है ना, positive, yes you are in with your culture in my classroom, okay. फिर बीइंग पर्सनली इनवाइटिंग, यानी कि हर बच्चे को लगे कि हाँ वो क्लास में उसका स्टे से है, उसकी इम्पोर्टेंस है, वो लेफ्ट आउट नहीं है, वो उसकी प्रेजेंस का महत्व है, एग्जिस्टेंस है उसकी, है ना, ये होना चाहिए। Creating physically and culturally inviting learning environment, हमको एक इस तरह का लर्निंग एनवायरनमेंट तैयार करना है जो कि फिजिकली और कल्चरली उसको लगे कि हाँ उसका उसमें रोल है। फिर reinforcing students in their academic development, यानी कि जो स्टूडेंट्स हैं उनके जो एकेडमिक डेवलपमेंट है, शैक्षणिक उनका जो विकास है, उसमें हमको उनको रीइंफोर्स करना है। Accommodating our instruction to the cultural and learning references of our students, अपने इंस्ट्रक्शन को, जो इंस्ट्रक्शन हमको क्लास में देना है उसमें हमको हमको एकोमोडेट करना पड़ेगा, सामंजस्य उसमें स्थापित करना पड़ेगा। हम ध्यान दें कि हम बच्चे की सांस्कृतिक और लर्निंग डिफरेंसेस को ध्यान में रखते हुए देंगे, है ना। Managing our classrooms with firm consistent and caring control, यानी कि हमको अपनी क्लासरूम इस प्रकार से मैनेज करनी है कि वो कंसिस्टेंट, कंट्रोल्ड और केयरफुल वातावरण में चले। फिर creating opportunities that honour both the individuality and the collectivity of the students, हमको यानी कि टीचर को इस प्रकार के अवसर क्लास में उत्पन्न करने हैं जिनसे कि छात्र की इंडिविजुअलिटी भी हैम्पर ना हो और क्लासरूम की कलेक्टिवनेस भी बरकरार रहे। आप सब खुद ही समझ सकते हैं कि कहने में ये कितनी आसान बात है, है ना। हमने एक लाइन में एक दो मिनट नहीं लगा और ये सात प्रिंसिपल्स बता दिए गए। इन सात प्रिंसिपल्स को अप्लाई करने में, अपनी क्लासरूम टीचिंग में इंटीग्रेट करने में, इस Pedagogy में फॉलो करने में it will take years, तब भी शायद हम इसको फॉलो ना कर पाए। इसलिए हमको इसका जिस्ट समझना और कोशिश करना है कि हम इसको जिस हद तक फॉलो कर सकते हैं उतना हमारे छात्रों के हितकर होगा, हितकारी होगा, है ना।
और फिर डायमेंशंस ऑफ सीआरपी, क्या इसकी डायमेंशंस है, किन आयामों पर बात चल रही है। देखिए एक और खास बात कि roots of CRP lies in the concept of multicultural education. इसकी जो जड़ें हैं वो किसमें निहित हैं, मल्टी बहुसांस्कृतिक जो शिक्षा की बात होती है उसमें निहित है। फिर जेम्स बैंग ने हमको कुछ डायमेंशंस बताए हैं, जैसे कि content integration, knowledge construction, prejudice reduction, empowering school culture and equity pedagogy. Content integration में क्या होगा कि एक्सटेंट टू विच टीचर्स, किस सीमा तक शिक्षक कर सकते हैं क्या, use examples and content from variety of cultures, यानी कि डिफरेंट कल्चर्स से हमको एग्जाम्पल्स लेने हैं और कंटेंट लेना है और उसको क्लासरूम में कहीं ना कहीं डिस्कस करते चलना है। जिस किसी के भी कल्चर का एग्जाम्पल क्लास में कोट किया जाएगा वो कितना फील गुड करेगा उस दिन क्लास में, उसको लगेगा कि वाह आज मेरे बारे में बात की गई, मेरे कल्चर की बात हुई है, है ना। फिर नॉलेज कंस्ट्रक्शन, हमको सॉरी ज्ञान का निर्माण करना है किस प्रकार से, discuss and analyse analyse the cultural assumptions, जो नैतिक मूलभूत मान्यताएँ हैं उनको हमको डिस्कस करते चलना है, एनालाइज करना है। प्रेजुडिस रिडक्शन, यानी कि किसी भी प्रकार के किसी भी संस्कृति विशेष के लिए प्रेजुडिस नहीं होना चाहिए, कोई बायस नहीं होना चाहिए, पहले से पूर्वाग्रह नहीं होना चाहिए, है ना। Think about students racial attitudes and how they can be modified. हमको पता होना चाहिए कि किस रेस को बिलोंग करता है और इसलिए उसका एटीट्यूड उस तरह का हो सकता है, और लेकिन हमको उसको छोड़ना नहीं है, हमको ये भी सोचना है कि how they can be modified, किस प्रकार से हम इसमें सुधार कर सकते हैं, है ना। फिर एम्पावरिंग स्कूल कल्चर, हमको विद्यालय के कल्चर को भी प्रमोट करना है, एम्पावर करना है। इक्विटी Pedagogy, देखिए कितने नए नए शब्द हैं, कितने यूनिक हैं। हम इक्विटी को भी जानते थे, हम Pedagogy को भी जानते थे, लेकिन इक्विटी Pedagogy की हमने बात नहीं की थी। इवन हम क्रिटिकल Pedagogy को भी जानते हैं। इक्विटी Pedagogy क्या है? इनकरेज, उत्साहित करती, प्रोत्साहित करती, किसका, क्या, पार्टिसिपेशन, यानी कि हम उसमें प्रतिभाग कर सकें, and interaction among diverse students, यानी कि वो जो बिल्कुल बात नहीं करते हैं, जैसे कि गोरे और काले वहाँ पे जहाँ रेशियल डिफरेंसेस है ना, अगर हम उनमें पार्टिसिपेशन करा पाए, उनमें इंटरेक्शन करा पाए, तो हमारी Pedagogy क्या होगी, इक्विटी Pedagogy में कन्वर्ट हो जाएगी। फैसिलिटेट दी एकेडमिक अचीवमेंट, जिससे कि उनका शैक्षणिक उपलब्धि जो है वो बेहतर हो सके, उसमें सुधार हो सके। हम्म, उसके बाद एट्रीब्यूट्स। अच्छा, ये तो बात पहले हमने बात की कल्चर की, फिर हमने बात की Pedagogy की, फिर हमने बात की कि कल्चर के रेस्पॉन्स में Pedagogy होगी तो culturally responsive Pedagogy हो जाएगी, उसकी बात हो गई। फिर वो टीचर जो culturally responsive Pedagogy से पढ़ाएगा अपनी क्लास में, वो culturally responsive teacher हो गया, उसके कुछ एट्रीब्यूट्स होंगे, है ना। ऐसे हम आप जनरल के लिए मुश्किल है पढ़ाना, उसको क्या होना चाहिए, सेल्फ अवेयर हो, पहले वो खुद को समझेगा, खुद की पॉजिटिव नेगेटिव पॉइंट्स जानेगा, तब वो क्लासरूम में किसी और कल्चर के ये अवेयर हो सकेगा, है ना? तो सेल्फ अवेयरनेस होना चाहिए उसके अंदर, एम्पैथेटिक होना चाहिए वो, caring, mindful, life long learner and culturally intelligent. एक बात खास कि अगर जो बच्चे इमोशनल इंटेलिजेंस का कंसेप्ट जानते हैं वो जानते हैं कि सेल्फ अवेयरनेस और एम्पैथी, इसमें से दो जो कंपोनेंट हैं, दो एट्रीब्यूट हैं, वो इमोशनल इंटेलिजेंस के कंपोनेंट हैं। केयरिंग, माइंडफुल तो ठीक है, लाइफ लॉन्ग लर्नर यानी कि teacher must be life long learner, है ना, तभी वो नए नए कंसेप्ट्स, नए अप्रोचेस, नए टर्मिनोलॉजी को जान पाएगा। हम्म, और फिर कल्चरली इंटेलिजेंट, सबसे खास बात जो नेक्स्ट चीज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, ये पहले बात की गई इंटेलिजेंस की, है ना, बात बहुत बात हुई इंटेलिजेंस पे, साइकोलॉजी में बहुत लिटरेचर है, है ना, different types of intelligence theories क्या है, क्या बढ़िया क्या खराब, किसमें क्या कमी थी, दूसरी थ्योरी आ गई, करते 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 फिर बात तब तक आ गया इमोशनल इंटेलिजेंस। और इमोशनल इंटेलिजेंस ने कहा कि IQ is less important and EQ is more important. EQ का मतलब इमोशनल कोशेंट और IQ का मतलब इंटेलिजेंस कोशेंट। तो डेनियल गोलमैन का कंसेप्ट है और उनकी बुक भी है why EQ is more important than IQ, है ना, क्यों इमोशनल कोशेंट ज्यादा जरूरी हो जाता है IQ से। देखिए इतने सारे वो लोग जो सफल हैं, चोटी पर हैं, वो जब सुसाइड कर लेते हैं तो फिर हम लोग बहुत डिस्टर्ब हो जाते हैं ना, सोच के कि उनके पास तो इतना सब कुछ था जिसके लिए देश की आधी से ज्यादा जनसंख्या एकदम मतलब किसी भी प्रकार से वो मिल जाए, है ना, और उनके पास वो सब कुछ है तो फिर वो सुसाइड कर लेते हैं, जिंदगी ही खत्म कर लेते हैं। इसका मतलब कि उनके पास उनका अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं है, रेगुलेशन नहीं है उनके पास इमोशंस का, वरना कोई भी ये काम क्यों करेगा। बट they are intelligent, है ना। तो इंटेलिजेंट होते हुए भी अगर आप इमोशनली इंटेलिजेंट नहीं है तो काम नहीं चलने वाला। और अब तो बात कर रहे हैं कल्चरली इंटेलिजेंट भी आपको होना है, यानी कि आपको डिफरेंट दूसरे कल्चर के साथ भी अडेप्टेशन सीखना है, तभी आपका गुजारा हो पाएगा। वो वर्ड जो ग्लोबलाइज्ड है, जो एकदम ग्लोबल विलेज के फॉर्म में है, है ना। नेक्स्ट हम बात करेंगे कल्चरल इंटेलिजेंस के बारे में। कल्चरल इंटेलिजेंस, है ना। कल्चरल इंटेलिजेंस क्या है? It is the ability of the people, लोगों की योग्यता है, किस प्रकार की योग्यता? अडेप्ट टू, सबसे खास बात हमको एडेप्टेशन सीखना है, अनुकूलन सीखना है इसके प्रति, न्यू कल्चरल पैटर्न्स। देखिए वो जो लोग रिजिड हैं, जो फिक्स्ड मतलब लिबरल एटीट्यूड नहीं रखते हैं, उनको कितना प्रॉब्लम होता है जब कल्चरल पैटर्न चेंज होता है तो, है ना। कितने लोगों को कितनी दिक्कत हुई होगी मास्क लगाने में, सैनिटाइज करने में, या कुछ भी नया कल्चरल पैटर्न आया तो, है ना। तो अगर वो अडेप्ट नहीं करेंगे, मास्क नहीं लगाएंगे तो आप बीमार पड़ जाएंगे। अभी तो जो लहर चल रही है सभी ने उसका कहर देखा है और सबने उसका दर्द भी झेला है, हमने, आपने, सबने। शायद ही हिंदुस्तान का कोई घर ऐसा रह गया हो जिसने जाने अनजाने डायरेक्टली इनडायरेक्टली इस दर्द को ना झेला हो, है ना? तो हमको अडेप्ट करना आना चाहिए न्यू कल्चरल पैटर्न्स के लिए and provide appropriate behavioural responses to them. और हमको सिर्फ अडेप्टेशन नहीं सीखना है, बल्कि हमको प्रॉपर एक अप्रोप्रिएट बिहेवियरल रिस्पॉन्स भी देना है। अगर हम ये कर सकते हैं, ये योग्यता हमारे पास है, तो हम कल्चरली इंटेलिजेंट हैं। It enhances the understanding of appearances and cross cultural interactions. अगर ये होता है हमारे पास, हम कल्चरली इंटेलिजेंट होते हैं, तो हम ये समझ को बढ़ाता है जो कि क्रॉस कल्चरल इंटरेक्शंस में होती है, उस समझ को ये बढ़ाता है। और ये डेफिनेशन भी 2009 में दी गई। फिर जब आई इंटेलिजेंस था तो I Q आया उसके संगत, है ना, इंटेलिजेंस क्वोशेंट, उसी तरह से इमोशनल इंटेलिजेंस के लिए ई क्यू, तो उसी तरह से कल्चरल इंटेलिजेंस के लिए टर्म है सी क्यू, मतलब कल्चरल क्वोशेंट। तो कल्चरल क्वोशेंट क्या है कि मल्टीफेसेटेड कंस्ट्रक्ट है, ऐसा कंस्ट्रक्ट है जो एक नहीं है, उसमें कल्चर ही जब मल्टीफेसेटेड है तो सी क्यू तो मल्टीफेसेटेड होगा ही। सिग्निफाइज, ये क्या सिग्निफाई करता है? एन इंडिविजुअल्स एबिलिटी, एक व्यक्ति की योग्यता, टू एन एडेप्टेशन, जैसे कि वो कितनी अच्छी तरीके से अनुकूलित हो सकता है टू डाइवर्स कल्चरल सेटिंग्स। हमारी जो इतनी डाइवर्स कल्चरल सेटिंग है उसके लिए, और सक्सेसफुली, सफलतापूर्वक, एंड टू फंक्शन, और वो काम भी करना है उसको इफेक्टिवली फंक्शन करना है इन अनफेमिलियर कल्चरल सेटिंग्स, वो सेटिंग्स जिनके बारे में हमको जानकारी नहीं है, जिनको हम जानते नहीं है, जिनसे हम परिचित नहीं है, अगर उसमें हमने अडेप्ट कर लिया और सक्सेसफुली फंक्शन इफेक्टिवली कर लिया तो बढ़िया सीक्यू है हमारा। इसमें तीन मेन एलिमेंट्स है, it includes three main elements. कौन कौन सी? सबसे पहली बात इंफॉर्मेशन, दूसरी अवेयरनेस और तीसरी बिहेवियरल स्किल। ये इसी के संगत है, किसके? इंफॉर्मेशन जो है वो कॉग्निशन के, जो हमारा अवेयरनेस है वो अडेप्ट, अ, इफेक्टिव डोमेन के, और जो स्किल है, बिहेवियरल स्किल है, वो हमारा साइकोमोटर डोमेन के संगत है। तो इंफॉर्मेशन और नॉलेज में क्या है? इंफॉर्मेशन और नॉलेज अबाउट अदर कल्चर, यानी कि सबसे पहली बात तो हमको पता होना चाहिए ना, उसके बारे में सूचना होनी चाहिए, ज्ञान होना चाहिए। और उसके बाद अवेयरनेस और कॉन्शियसनेस, हम अवेयर हों, हम कॉन्शियस हों, जागरूक हों उस कल्चर के लिए। And behavioural skill to adapt in unfamiliar cultural settings, और जो अनफेमिलियर यानी कि जिनसे हम परिचित नहीं, अपरिचित जो, अ, सांस्कृतिक हमको सेटिंग्स मिल गई हैं, उसमें हम कितना बिहेवियरल स्किल अपना बढ़िया रख के अडेप्ट कर पाते हैं, ये सी क्यू है। ठीक है, और अब कंक्लूडिंग रिमार्क, यानी कि कल्चर क्यों? क्योंकि उसके संग हम उठते बैठते जीते जागते सोते जागते सब में हमारे साथ हमारा कल्चर है। तो विद्यार्थी जब स्कूल आता है, इंस्टीट्यूशन आता है, तो उसके संग उसका कल्चर भी आता है, वो कल्चर को घर पर छोड़कर नहीं आता है। तो Pedagogy इस तरीके की हो कि हम उसको इंक्लूड कर लें, इंटीग्रेट कर लें, उसको ऑनर कर दें, उसको सम्मान दे दें, उसको स्थान दे दें, तो हमारा पढ़ना पढ़ाना बेहतर हो जाएगा। तो किन सिद्धांतों पे ये बेस्ड है? इंक्लूजन, है ना। इंक्लूजन की बात हम कब करते हैं? स्पेशल Education में करते हैं ना। हम सभी जानते हैं कि पहले बात की गई स्पेशल Education की, फिर इंटीग्रेटेड Education की, और अब इंक्लूसिव Education की बात होती है। स्पेशल Education में क्या कहा गया था कि स्पेशल चाइल्ड जो है वो स्पेशल स्कूल में रहेगा और नॉर्मल चाइल्ड नॉर्मल स्कूल में रहेगा। फिर कहा गया कि नहीं नहीं, स्पेशल चाइल्ड को बड़ा वो डिटीरियोरेट हो रहा है और वो चूंकि समाज में आता है तो उसको नॉर्मल लोगों के साथ ही रहना है, ऐसा तो नहीं स्पेशल समाज बना देंगे, तो ऐसा करते हैं उसको इंटीग्रेट कर लेते हैं अपने संग। तो जब इंटीग्रेट किया तब भी कुछ उसमें कमी थी, तो कहा गया कि नहीं नहीं, इंक्लूजन होना है, यानी कि प्रॉपरली इंटीग्रेट होना है, है ना। फिर डेमोक्रेसी, हमको लोकतंत्र के सिद्धांतों का पालन करना है, मतलब ऑटोक्रेसी नहीं है कि जो हमने कह दिया बस वही सही है, हमको आपका से लेना है तो आपके पॉइंट ऑफ व्यू से पूछना पड़ेगा। वो कह रहा है ना डिफरेंट पर्सपेक्टिव, हमको बहुत सारे परिप्रेक्ष्य, बहुत सारे परिदृश्यों से बात करनी है। वैल्यू ऑफ पर्सपेक्टिव, वो आई गई बात, एंड सेल्फ रिफ्लेक्शन। हम्म तो इतने सिद्धांतों पर हमारी culturally responsive pedagogy based है। It can also be understand as the name of social justice education. अगर एक टर्म में culturally responsive pedagogy को रिप्लेस करना हो तो हम कह सकते हैं कि ये सोशल जस्टिस Education है, वो शिक्षा जिससे हम सामाजिक रूप से न्याय कर सकें। In multicultural and multilingual classrooms, जो कि वो क्लासेस जहाँ मल्टीकल्चरल स्टूडेंट्स हैं, मल्टीलिंगुअल तरीके से वो बहुत सारी उनकी भाषाएं हैं, तो it is the best way to include and respect each student's diversity and uniqueness. तो ये सबसे बढ़िया तरीका है जिसे हम प्रत्येक विद्यार्थी की जो डाइवर्सिफिकेशन है, जो उसकी विशिष्टता है, जैसे वो यूनिक है, जो उसमें गिफ्टेडनेस है या आ, कोई प्रकार की पिक्यूलियरिटी है, हमको उसको इंक्लूड भी करना है और रिस्पेक्ट भी करना है। अगर हम ऐसा कर सकते हैं, कर पाते हैं, तो बहुत बढ़िया हमारा शिक्षण हो जाएगा, हमारा क्लासरूम का एनवायरनमेंट बढ़िया हो जाएगा, हमारा स्टूडेंट जो है वो आ, अपने आप को महसूस करेगा कि वो क्लास का हिस्सा है और वो बढ़िया करने की कोशिश करेगा। पर जनरली हम ऐसा नहीं करते हैं। तो एज अ मतलब कंक्लूजन हमको ये समझना है कि हम कोशिश करेंगे हम जहां तक हो सके culture को साथ में लेते हुए अपना टीचिंग लर्निंग स्ट्रेटजी फ्रेम करेंगे, ठीक है ना। And last but not the least, thank you all for careful and patient listening, है ना। तो I hope कि ये टर्म मैं आपको समझा सकने में कुछ हद तक सफल हुई, है ना। आप इसको दो चार बार पढ़ेंगे तो आप बिल्कुल अच्छे से समझ जाएंगे। ओके।